दोस्तों मैं आज बनाने चारी हूँ मेरे आटे के मिक्स के मीनी कुल्चे आज तक आपने बटी में देखे होंगे इस तरह से चोटे मीनी के कुल्चे जो घर में बनते हैं आपने नहीं देखे होंगे इस तरह से मैंने चुट चुटी ऐसी बनाई है मीनी और इस तरह से इनको सेखा है और इनको कैस पे सेख के अच्छा से घी लगा कि घर के लोगों को सर्व कर दूंगी चाहिए वो आप शाई पनीर के साथ करें मटर मश्रूम के साथ करें जो भी आपके पास सब्ची उसके साथ करें यह बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों इस तरह से इसको धीम्या सिख गए है मीनी कुल्चे इसको मैं गैस के इस तरह भखूँगी गैस मेरी धीमी है लेकिन मैंने इसको थोड़े सी तेज कर दी है इस तरह से मैंने चिम्टे से इनको सेख लिया हमारे मीनी कुल्चों को बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों नॉन बटर के तरह रोटी हमा इस तरह से इसको हमने पीनों को सेख लिये लेखे मैं आपको प्लाइप सामने दिखा रही हूं इस तरह से हमने सेख लिये वापस हमने तब आपना गैस इस पर रखा यह हमारी जो सिकी हुई जो रोटी मीनी कुल्चे हैं इनको हमने वापस यहां रखा और दोस्तों कैस की लो कदली हमने और इसके अबर हमने घी लगा लिया दोस्तों है ना लाजवाव लजीज हमीनी कुल्चे हमारे और इधर देखे हमारे कुल्चे बन रहे हैं और इधर मैंने आज अपने घर के लोगों के लिए मटर अश्रुम की सबजी बनाई थी सलात काटा अचार रखा साथ में चमच रखी और यह कुल्चों को जो मैंने अभी बनाये थे यहां सीधे से सर्व कर दिया दोस्तों देखें रख रही है एक मैं दूसरी प्लेट में रखती हूं तो इस तरह से दोस्तों मेरी कंप्लीट थाली बिन गई और मैंने दोस्तों दोस्तों कितें बढ़ defensive को मींनी लिए छोटे पूरी लग रहे इसके अलावा कुल्चे में कुछ भी नहीं किया में और यह कुल्चों सिर्फ बढ़िया लगती तो कभी भी आप बना सकते दोस्तों है ना स्वाधिष्ट मीनी कुल्चे वित मटर मश्रूम के साथ सलात अचार के साथ दोस्तों